बहुत ही ज़्यादा मिक्स सी फीलिंग है। डेफिनेटली भाई एक बहुत बड़ा एक्साइटमेंट है, क्योंकि बहुत बड़ा दिन है indian football के लिए। तुम सोचो हम उस कंट्री को होस्ट करने वाले हैं जिसने worldcup को होस्ट किया था। ऑफ कोर्स हम सारी चीज़ों पे बात करने वाले हैं, एक फुल हाउस स्टेडियम होने वाला है। और देखो मैंने जैसा अपने ट्वीट में भी लिखा था, मैं अपने प्लेयर्स पे, अपने फैंस पे पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट कंफर्म श्योर हूँ कि भाई हम यहाँ पर वो एटमॉस्फेयर क्रिएट करेंगे। क्योंकि मैं कतर पेनिनसुलर की बात करूँ, कतर के सारे न्यूज़पेपर्स की बात करूँ, या फिर उन न्यूज़पेपर की बात करूँ एशिया कॉन्टिनेंट में जो कि इस मैच को कवर कर रहे हैं, इस मैच की रिपोर्टिंग कर रहे हैं, सबने एक चीज़ तो कंफर्म करी है कि भैया फुल हाउस एटमॉस्फेयर और India as a home country एक बहुत ट्रिकी फिक्सचर हो सकता है किसी भी देश के लिए, चाहे वो इकसठवें प्लेस पे कतर ही क्यों ना हो, या फिर चाहे वो यहाँ पर टॉप हंड्रेड या फिर हंड्रेड के आसपास की कोई और टीम क्यों ना हो। कोई भी टीम जो भी इंडिया के अगेंस्ट खेलने वाली है, उनके टर्फ पे, उनके स्टेडियम में, उनके फैंस के सामने, वो किसी भी टीम के लिए ट्रिकी हो सकता है। लेकिन ये मैच कुछ हटके होने वाला है, क्योंकि आप देखो अगर हम यहाँ पर क्वालिफायर्स के स्टार्टिंग की बात करें तो इंडिया ने कुवैत में जाके विक्ट्री हासिल करी है, जो कि बाईस साल बाद एक फॉरेन लैंड पे आई है। सोचो इक्कीसवीं सदी में हमने कितने क्वालिफायर्स खेले हैं, है ना, और उसमें भी यहाँ पर हम अपना पहला मैच बाईस साल बाद जीते हैं। हम अगर igor stimac के अंडर की बात करें तो लास्ट I think हम नेपाल के अगेंस्ट जीते थे तीन जीरो सैफ दो हज़ार इक्कीस में, और उसके बाद अब जाके जीते हैं। और अगर अभी के हम स्ट्रीक की बात करें तो सैफ चैंपियनशिप के बाद इंडिया की परफॉर्मेंस काफ़ी लाइक काफ़ी डाबाडोल चल रही थी, और वहां पर कुवैत के अगेंस्ट वो तीन पॉइंट मैंने जैसा बताया था कि सिक्स पॉइंटर है, क्योंकि आप डायरेक्टली उस टीम को हरा रहे हो जो कि शायद से आपका सबसे बड़ा कंपेटिटर है। इस ग्रुप में सबसे टफ कंपेटिटर कौन है? कतर। लेकिन सबसे बड़ा कंपेटिटर कौन है? कुवैत। आपने कुवैत को हरा दिया, अब आपको यहां पर स्टेटमेंट देना है कतर को हरा के। देखो कतर के अगेंस्ट हम हार गए, जो कि टचवुड हम ऐसा लाइक इमेजिन भी नहीं करना चाहता कि इंडियन इंडियन टीम यहां पर कतर के अगेंस्ट हार जाए, लेकिन हमको यहां पर थोड़ा सा ग्राउंड रियलिटी को समझना पड़ेगा। कतर कोई यहां पर पैसे के दम पे साठवें स्थान पर नहीं आई है, या फिर इंडिया के पास पैसा नहीं है, कुछ है नहीं हमारे पास फुटबॉल के लिए, लेकिन इंडिया यहाँ पर पैसा या रिश्वत नहीं दे पाई, इसलिए उसको एक सौ दोवें स्थान पर नहीं है। ये टीम्स की अपनी रैंकिंग, अभी हम रैंकिंग को भूलेंगे लेकिन रैंकिंग पे आ जाते हैं। काफी लोग यहाँ पर रैंकिंग वैंकिंग हटा देते हैं ऐसे मैच के लिए, लेकिन मैं थोड़ा सा रैंकिंग को थोड़ा सा फोकस में रहूंगा, वो इसलिए क्योंकि दोनों टीम्स की रैंकिंग कुछ बताए ना बताए, हमें ये नहीं देखना है इस, इस टीम की रैंक को इसलिए कि यार साठवें स्थान पर है तो हमको डरना पड़ेगा, हमको इसलिए देखना है कि वो साठवें स्थान पर है, इसका मतलब there are certain things जो कि वो बहुत अच्छा कर पा रहे हैं, and we are at one hundred place, इसका मतलब कुछ ऐसी चीजें हैं जहां पर हम चूके हैं। वो worldcup खेल रहे हैं और शायद से अपना first consecutive world cup qualification देख रहे हैं दो हज़ार छब्बीस में। वहीं इंडिया ऐतिहासिक कदम उठाते हुए शायद से अपना पहला worldcup qualifier देख रहा है क्रॉस करता हुआ। देखो अभी पॉइंट यहां पर यह है कि यहां से हम रैंकिंग्स को भुला देंगे, क्योंकि यहां से मेरा फोकस बस क्यों रैंकिंग पे इसलिए था जिससे तुमको यह पता हो कि कतर एक ऐसी टीम है जिससे इंडिया को ग्राउंड रियलिटी पे डरना चाहिए टैक्टिकली।
मेंटली नहीं। अब देखो, बात असल में यह है कि अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया ने यहाँ पर सिक्स पॉइंटर खेला है, वहीं कतर ने आठ एक से अफगानिस्तान को तोड़ा है। इससे यहाँ पर कहीं ना कहीं एक मेंटल प्रेशर आता है कि यहाँ पर आप अपने होम पे खेल रहे हो और आपने अगर गलत परफॉर्मेंस दी, और यूं मैंने स्टार्ट करा वीडियो को इसलिए कि एक मिक्स सा इमोशन है वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर दो चीज़ें हैं, पहली चीज़ तो रिजल्ट है और दूसरा आपकी परफॉर्मेंस है। आज के गेम की अगर हम बात करें, क्योंकि लगभग सुबह के पौने पाँच बज रहे हैं, आज के अगर गेम की बात करें तो कुछ भी हो सकता है, कोई भी परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन हमारे सामने आ सकता है। अच्छा रिजल्ट निकल के बुरा खेल सकते हैं, मैं बहुत खुश होऊंगा। अच्छा रिजल्ट निकाल के अच्छा खेल सकते हैं तो मैं तो हिला ही दूंगा। अच्छा रिजल्ट खेल के शायद से ड्रॉ कर सकते हैं, मैं तब भी बहुत खुश होऊंगा। लेकिन अगर बुरा रिजल्ट निकला और अच्छा खेल गए तब भी देखेंगे, बुरा रिजल्ट निकला बुरा खेल गए तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक वरीसम होगा। It's not about कि आपको कतर को तोड़ना ही तोड़ना है। मैं सिर्फ उस इस पूरे worldcup क्वालिफाइंग कैंपेन में मैं सिर्फ उसी पॉइंट उसी मैच पे बहुत ज्यादा रिजल्ट और परफॉर्मेंस को नापूंगा, वो होगा अफगानिस्तान के अगेंस्ट और कुवैत के अगेंस्ट। कतर एक स्टेटमेंट मैच है, वो दिखाएगा कि क्या इंडिया उन एशिया के बिग बुलीज के साथ बैठने के लिए तैयार है या फिर नहीं। क्या ये दिखाने वाला है कि इंडिया के अगर igor stimac की बात करें कि उसका इंडिया को लेके प्लान क्या है। 2024 का एशिया कप है वो बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव, लेकिन अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव हमारा यहाँ पर 2026 का worldcup खेलना ही है और उसके लिए igor stimac का क्या प्लान है वो रोड मैप इन मैचेस से पता चलने वाली है कि भाई आप कितना प्रिपेयर्ड हो। कतर की थोड़ी बात कर लेते हैं। देखो, मैंने कतर अफगानिस्तान का जितना मैच देखा, मैं दो तीन चीज यहाँ पर पॉइंट आउट पॉइंट्स को नोट कर पाया और वो इंडिया के लिए बहुत अहम होने वाली है। पहली चीज तो यह कि पेनल्टीज मिली कतर को, लेकिन पेनल्टीज मिली क्योंकि अफगानिस्तान उस केओस को संभाल ही नहीं पाया। उसके पीछे दो बड़े रीजन है। देखो, पहली चीज तो यह कि कतर अपने प्लेयर्स को आगे कमिट करने में डरता नहीं है, ये उसकी एक डोमिनेटिंग फुटबॉल भी है, लेकिन एक प्रैग्मेटिज्म भी है कि वो उनको पता है कि उनको कब पीछे बैठना है और कब आगे नंबर्स फॉरवर्ड करने हैं। दूसरी चीज ये है कि अफगानिस्तान का डिफेंसिव ओरिएंटेशन की बात करो या फिर स्ट्रक्चर की बात करो, वो कभी इतना डिसिप्लिन रहा ही नहीं कि वो यहाँ पर कतर के इतने सारे जो प्लेयर्स आ रहे हैं उनको संभाल पाए। ये चीज इंडिया के लिए दो तरफा है। देखो, जहां मैंने हमेशा से इंडिया की डिफेंसिव अप्रोच को बहुत यहां पर बारीकी से देखा है कि आपको ठीक है at times individual performance has to be best, और मेरे को गुरप्रीत की वो परफॉर्मेंस याद दिलाने की जरूरत नहीं है जो कि उसके indian football करियर में बेस्ट बेस्ट परफॉर्मेंस निकली है जब उसने कतर को रोक के रखा था जीरो टू जीरो पे। लेकिन हमको ये भी समझना पड़ेगा कि पिछले कुछ टाइम की बात करें, क्योंकि अनवर अली नहीं है, यहाँ पर आपके पास निखिल है, उधर से यहाँ पर आपके पास आशीष है, यहाँ पर आपके पास बीच में sandesh jhingan और राहुल बेके हैं, सबको ही अपने बेस्ट पर होना पड़ेगा।
क्योंकि एक चीज हमने भी देखी है कि यहाँ पर विंगर्स का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया जा रहा है, वो विंगर्स को बहुत अच्छा इस्तेमाल करते हैं और उनका सेंटर फॉरवर्ड फिजिकली बहुत इक्विप्ड है। अब देखो अगर सुनील छेत्री की हम बात करें, ही is very mobile, वो ड्रॉप डीप भी कर सकते हैं, गेट इन बिहाइंड के रन भी निकाल सकते हैं और वो यहाँ पर फॉक्स इन द बॉक्स भी है। एक जहां वो कम रह जाते हैं that is their his physical attribute. Heading ability, उनके लंबे कद काठी डिफेंडर्स को कितना कर सकते हैं ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन igor stimac की विंग पे फिजिकल एट्रीब्यूट्स को रखना एक बहुत ट्रिकी पार्ट हो सकता है, because again we need paces, वो पेस पे बीट करते हैं और यहाँ पर चांगटे का ओमिशन डिपेंड करता है कि किस तरीके से igor stimac गेम को देख रहा है। मनवीर के रिगार्डिंग उन्होंने ये चीज़ कहा कि मनवीर ने गोल मारा, लेकिन फिर मैंने मनवीर को सब्स्टिट्यूट इसलिए किया क्योंकि जितना वो कर सकता था वो कर दिया। अब यहाँ पर वो विद द बॉल ज्यादा नहीं कर सकता। इसका मतलब यही था कि उसको चांगटे की ड्रिबलिंग स्किल्स चाहिए। Chhangte is really really good. अच्छा, एक चीज जो मैंने इंडिया वर्सेस कुवैत के मैच से निकाली थी वो ये थी कि जब जब हम यहाँ पर राइट बैक का ओवरलैप रन देख रहे थे, और क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कि जैसे मनवीर के पास जो एक पेस भी है उसके पास, उसके पास यहाँ पर कदकाठी भी है, तो उसका मेक श्योर करता है कि वो वन we one dribbling नहीं कर सकता, वो करेगा यहाँ पर inside forward, full back cover करेगा। ऐसे में यहाँ पर आपका एक जो कि अगर हम यहाँ पर होल्डिंग मिडफील्डर की बात करें, वाजम की बात करें, या फिर अगर हम अपुया की बात करें, उनमें से कोई एक कवर करेगा और बाकी एक सिंगल प्लेयर सिंगल पिवट के तौर पे खेलेगा। ये डिफेंसिव ओरिएंटेशन, जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है, ये ऑन पॉइंट होना चाहिए। द मोमेंट यहाँ पर इंडिया आउट ऑफ शेप पकड़ी गई, कतर उस पर हिट करेगा। अब देखो एक चीज जो मैं indian football से हर एक से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, इसमें आप ये इमेजिन मत करना कि हम तो एक भी शॉट नहीं खाएंगे, हम शॉट भी खाएंगे, क्या पता हम गोल भी खाएं, लेकिन all we need is discipline in defensive orientation. अगर हम डिफेंसिव ओरिएंटेशन और स्ट्रक्चर को मेंटेन कर पाए तो हम यहाँ पर डिफेंड कर सकते हैं इस टीम के अगेंस्ट। क्या हम यहाँ पर काउंटर अटैकिंग फुटबॉल खेलने वाले हैं, एग्रेशन फुटबॉल खेलने वाले हैं? अब देखो मेरे को यहाँ पर लगता है कि हम एक बैलेंस गेम खेलेंगे कि हमको यहाँ पर उन मोमेंट्स को पकड़ना होगा जहां पर शायद से कतर थोड़ा सा शेकी लगे। कुवैत के अगेंस्ट हमने वही चीज पकड़ा कि Kuwait play out from the back नहीं कर पाई और वहां पर इंडिया ने प्रेस करा कलेक्टिव और उसका फायदा मिला भी। अब इस play out from the back को एक पॉइंट को मैं उठाना चाहूंगा जो कि मैंने कुवैत के जीत के बाद जरूर बोला था कि मेरे को गुरप्रीत सिंह में सब बढ़िया लगता है सिवाय एक चीज के कि when he kicks the ball, जब कोई भी हमारा प्लेयर वापस से बैक पास करता है, वो इमीडिएटली जब बॉल को किक करता है तो वो उस एरिया में गिरती है जो कि इंडिया के लिए ही नुकसानदायक है। अब देखो वो चीज़ क्यों यहाँ पर कतर के अगेंस्ट थोड़ा सा ड्रॉबैक लेने वाला है, वो इसलिए क्योंकि जब आपकी टीम यहाँ पर आपका गोलकीपर जब एक गोल किक कर लेता है या फिर एक उड़ा देता है बॉल को, तो वो एक ऐसे एरिया में गिरती है जहाँ पर अनप्रिडिक्टेबिलिटी सबसे हाईएस्ट होती है, क्योंकि ये नहीं पता कि कौन डुअल्स जीतने वाला है, ये नहीं पता कि क्या ओरिएंटेशन है, कौन एंटिसिपेट कर रहा था, किसको दी, किसने मांगी, कुछ नहीं है, बहुत अनप्रिडिक्टेबल सिचुएशन में गिरती है। ऐसे में यहाँ पर इंडिया के पास डिफेंसिव स्ट्रक्चर को मेंटेन करने का सबसे कम टाइम होता है और वहीं पर ही कतर नंबर्स फॉरवर्ड करती है। अच्छा, जब नंबर्स फॉरवर्ड करने की बारी आती है तो, तो करती तो इंडिया, इंडिया भी फाइव अटैकर्स के साथ खेलती है, उधर से महेश, सुनील छेत्री और यहाँ पर अगर हम आ, बात करें आ, मनी, आ, मनीष की, तो भैया यहाँ पर इधर से भी तो प्लेयर है, सॉरी मनवीर की अगर हम बात करें तो इधर से भी तो आपके फुल बैक्स है। ये नंबर पाँच की जो लाइन होती है, और ऊपर से हमको भूलना नहीं चाहिए कि सहाल भी जस्ट पीछे खेलता है। सहाल से मेरे को याद आया, सहाल की टेक्निकल क्वालिटीज़ पे ना ही डाउट करें तो ज़्यादा बेटर है। लेकिन सहाल से एक चीज़ जो मेरे को इमेजिन और मैं एक्सपेक्ट करता हूँ वो ये होने वाला है आने वाले गेम में कि सहाल को बॉल बहुत ज़्यादा मिल रही है, ही नीड्स टू कनेक्ट। वो मेरे को समझ में आ रहा है कि he is the focal point, he is the like वो होता है ना एक ब्रिज होता है कि हर बॉल, हर अटैकिंग सीक्वेंस इस प्लेयर के थ्रू निकलने वाला है। अगर वो होने वाला है then he needs to feel confident और वो शॉट ले। इंडिया के लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि they have to have वो होना पड़ेगा भैया शॉट ऑन टारगेट। आपको शॉट्स लेने पड़ेंगे, चाहे आप दूर से लो, कैसे लो, कैसे ना करके लो, आपको शॉट्स लेने पड़ेंगे। अच्छा, एक चीज़ जो मैं अफगानिस्तान और कुवैत कतर वाले मैच से और निकाल पाया कि उनके फुल बैक्स क्रॉसेस डालने में ज़्यादा हिचकिचाते नहीं है। इसका मतलब ये है कि इंडिया शॉट्स के साथ साथ बहुत सारे क्रॉसेस भी एक्सपेक्ट कर सकता है। और उनका जो अटैकर है, if I am not wrong Ali नाम है, चार गोल्स मारे हैं, they are really really good aerially. अब देखो जहां पर मैं शॉर्ट स्टॉपिंग में गुरप्रीत पे बहुत भरोसा करता हूं, लेकिन अगेन sandesh jhingan को और भैके को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना पड़ेगा। देखो मेरे को लगता है कि यहाँ पर वही वाला मैच होने वाला है जहां पर तीन पॉइंट सबसे ज़्यादा मैटर करते हैं। आपका गेम स्टाइल, आप किस तरीके से गेम को हैंडल करते हो प्रेशर में एक बड़ी टीम के अगेंस्ट, ये बताएगा कि इंडिया मेंटली, फिजिकली, टैक्टिकली और इमोशनली कितना प्रिपेयर्ड हो गई है। क्योंकि आने वाले आप जितना भी स्टेटमेंट दोगे, मैं मान के चलूंगा कि अगले डेढ़ दो साल में जब worldcup qualifiers अपने समराइज्ड और कंक्लूजन में आएगा, इंडिया बहुत हद तक इंप्रूव कर चुकी होगी एटलीस्ट उस पॉइंट से। तो मेरे को बताने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पर जीत कितना मायने रखती है। आप कुवैत को पहले उनके होम पे हराए और आप कतर को अगर यहाँ पर हरा गए तो आप लगभग राउंड थ्री में जा ही रहे हो। तो शायद से पहली बार worldcup 2026 का सपना हर एक इंडियन एक बार पूरा होता हुआ देख सकता है। Not getting ahead of ourselves, strawberry world में नहीं जाएंगे, बिल्कुल रियलिटी ग्राउंड पर रहेंगे। लेकिन मैं बस आखिरी में इस वीडियो के यही होप करता हूं कि indian football यहां से ब्राइट डेज में आने वाला है। और आज डरे डरेंगे बट डेफिनेटली देखो फटनी तो है ही, देखो फटनी तो है ही, लेकिन ये एक बहुत बड़ा टेस्ट है जिसके लिए मैं तो अपनी टीम पे पूरा पूरा कॉन्फिडेंस रखता हूं। हार गए तब भी साथ है, जीत गए तब तो ताबड़तोड़ हिलाएंगे।